प्रक्षेपन के बाद भारत ने प्रक्षेपन यान तक्नीकी क्षेत्र में आत्म निर्भर होने के लिए बहुत कठिन और लंबा रास्ता दै किया है अंतरश्य स्तर पर इस खेत्र की तक्नीकी जानकारियों को ध्यान पूर्वक संरक्षत किया जाता है हमने एक कठिन रास्ता पार करते हुए इन्हें अपने आप सीखा है इस रो द्वारा वर्षों से प्रक्षेपन यान की तक्नीक के विकास के लिए किये जा रहे द्रड़ प्रयासों के फल्सवरूट PSLV, GSLV Mark 2 एवं अधिक वजन वहन करने की क्षमता वाले GSLV Mark 3 जैसे आधुनिक प्रक्षेपन यानों का निर्मान संभाव हो पाया है PSLV भारत का एक विश्वसनिय प्रक्षेपन यान है विगत 25 वर्षों में इसके द्वारा 52 स्वदेशी और 207 विदेशी उपग्रहों को सफलता पूर्वक अन्तरिक्ष में प्रक्षेपित किया जा चुका है पिछले कई वर्षों में PSLV में अनेक तक्नीकी विकास हुए चोटे हलके से लेकर भारी उपग्रहों के प्रक्षेपन के लिए आज PSLV के दो वर्षिन्स उपलब्ध हैं Core Alone एवं High-End Excel वर्षिन PSLV ने एक ही अभ्यान में एक साथ अनेक उपग्रहों को प्रक्षेपित करने की अपनी ख्रमता का भी बहुँ भी परिचय दिया है उपग्रहों को अलग-अलग कक्षाओं में स्थापित करना भी संभव हो पाया है एक ही अभ्यान में एक साथ कई उपग्रहों को प्रक्षेपित करने की शुरुआत 1999 में तीन उपग्रह सो हुई 2008 में 10 उपग्रहों से बढ़ते हुए 2016 में 20 उपग्रह और 2017 में PSLV C-37 द्वारा एक साथ 104 उपग्रहों को सफलता पूर्वक प्रक्षेपित करने का कीर्तिमान इसरों ने बनाया PSLV ने इसरों के कई महत्वपूर्ण अभियान जैसे चंद्रियान 1 एवं Mars Orbiter Mission में भी बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया है Core Alone Configuration वाले PSLV C-42 के वर्तमान अभियान में यान द्वारा United Kingdom के S-14 एवं नुवा सार नामक दो अंतरराश्य उपग्रहों को प्रक्षेपित किया जाएगा रॉकेट के इस Configuration में 6 Solid Strap-on Motor नहीं होंगे यह PSLV का सबसे हलका वर्जिन है जिसने सबसे पहले अपरेल 2007 में सफलता पूर्वक उडान भरी थी भारत ये अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान की व्यवसाइक शाखा Antrix Corporation ने United Kingdom की सरे Satellite Technology Limited SSTL के साथ उनके दो उपग्रहों S14 और Nova SAR के प्रक्षेपन के लिए अनुबंद किया है S14 444 किलोग्राम वजनी High Resolution Optical Earth Observation Satellite है जिसे SSTL द्वारा डिजाइन एवं निर्मित किया गया है इसका उप्योग संसाधनों के अवलोकन, परियावरन के निरिक्षन, शहरी विकास प्रबंधन एवं आपदा निरिक्षन के लिए किया जाएगा Nova SAR एक छोटा S-Band Synthetic Aperture Radar, SAR उपग्रह है इस 445 किलोग्राम वजनी उपग्रह के साथ S-Band SAR Payload और Automatic Identification Receiver है Nova SAR का उप्योग मुख्य तह, जंगलों के नक्षे, भूमी उप्योग एवं बर्फा छादित जमीन के निरिक्षन, बाड एवं आपदा निरिक्षन, जहाजों का पता लगाना एवं समुदरी निरिक्षन के लिए किया जाएगा इन दोनों उपग्रहों को PSLV C-42 द्वारा 583 किलोमेटर संसिंक्रिनस ओर्बिट में स्थापत किया जाएगा अपने एक और महत्वपूर्ण व्यवसायक अभियान को पूरा करने के लिए PSLV C-42 श्री हरी कोटा स्थित सतेश धवन अंतरिक्ष केंदर से अंतरिक्ष में उची उडान भरने के लिए एकदम तैयार है